हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई चानल आज मैं आप से कुछ यूसफुल प्रोड़क्ट शेयर कर रही हूं जो रिसेंटी मैंने अमाजॉन से पर्चेस किये हैं तो यह फर्स प्रोड़क्ट है देखिए यह एक शौवर कैडी है यह तीन लेर वाली है और इसका माटेरिय प्लास्टिक है डिस्कलेमर यह प्रोमोशनल वीडियो नहीं है इसके साथ में तीन वैक्यूम कप्स आए है और यह स्कूरूज और इसके नट्स आए हैं जो यह भी प्लास्टिक मेटेरियल में ही है हमें पहले ये black caps को निकालना है फिर इसे इस तरह से fix करना है फिर इस तरह से इस hole में इस screw को डाल कर net से fix कर देना है जैसे कि मैं आपको करके दिखा रही हूँ देखिए दोनों साइड इसी तरह से हमें फिट करना है नेक्स्ट वन भी हमें इसी तरह से fix करना है ये देखिए इसके तीनों layer fit हो चुके है अब हमें hanging वाला portion याने handle fit करने है ये देखिए इस तरह से मैं handle पर fit कर रही हूँ ये देखिए ये अब पुरी तरह से fit हो चुकी है अब हम इसे वाल पर easily hang कर सकते हैं और इसमें अपना सामान स्टोर कर सकते हैं लेट्स ओपन दा सेकेंड प्रोडक्ट ये एक vegetable cutter है ये plastic वाला vegetable cutter है और ये ऐसे अलग-अलग pieces में आया है जिसे हमें assemble करना है ये इसकी knife है और ये काफी sharp है और इसकी quality काफी बढ़िया है जो base है इसकी quality पी बहुत बढ़िया है ये screw वाले area में knife का ये hook वाला portion हमें fix करके इसे थोड़ा सा pressure देने के लिए किसी चीज से दबाना पड़ेगा तब ये fit हो जाएगा जैसा के मैं करके दिखा रही हूँ इस तरह से हम इससे vegetable और meat दोनों आराम से cut कर सकते हैं और ये वाला portion coconut grate करने के लिए है जो usually south में किया जाता है इसके bottom में suction cup दिया गया है इस तरह इसे surface पर रख कर इसके knob को घुमाना है और ये जगे पर fix हो जाएगा विल्कुल भी नहीं हिलेगा इस इस वन आफ माइ फेवरेट किचन प्रोड़क्ट लेट्स ओपन दा नेक्स प्रोड़क्ट तो ये है ceramic aroma diffuser ये plug pin के साथ आता है और इसमें on off के लिए button भी दिया गया है और इसमें oil डालना होता है वो portion steel का है हम इसमें aroma oil डाल कर भी use कर सकते हैं साथे साथ हम इसमें camphor डाल के भी use कर सकते हैं ये देखने में बहुत खूबसूरत है लेट्स ओपन दा नेक्स प्रोड़क्ट तो ये है iron वाले plant stands इसके उपर हम अपने plants अच्छे से रख सकते हैं और अगर हम चाहें तो इसे दूसरी तरह से भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस तरह से kitchen में भी use कर सकते हैं storage double करने के लिए या फिर as a planter stand here use कर सकते हैं जिससे हमें surface clean करने में बहुत आसानी होती है अगर आपने मेरा channel अभी तक subscribe नहीं किया है तो जरूर subscribe करिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए so till next video take care bye bye